जो कि दोपहर से आया हूँ। So hey guys good afternoon welcome to my new blog. I hope सबकी बढ़िया होंगे और मस्त होंगे। तो क्या है ना कि दोपहर के टाइम अभी मैं आप सभी को खेतों में दिख रहा हूँ और मैं अभी कोचिंग से आया हूँ तो लंच करके खेतों में आ गया हूँ डायरेक्ट पानी भराने के लिए। तो अभी क्या है कि बारह बजे आया था पानी भराने के लिए, एक घंटे से पाइप लगा रहा था और पाइप वाइप लगा के मैं पानी भरा रहा हूँ अभी अभी के टाइम। और सबसे पहले मैं आप सभी को दिल से thank you So Much, क्योंकि मेरे 100 सब्सक्राइबर यार पूरे हो चुके हैं आप लोगों को प्यार और सपोर्ट से। तो ऐसे ही प्यार सपोर्ट यार बनाए रखो, ऐसे ही ब्लॉगिंग यार करते रहेंगे, हमको भी मज़ा आता रहेगा। और मैं आपको पिछले वीडियो में यार गाइस बताया था कि जो दोनों खेत का बुआई हो रहा था उस समय मैं वीडियो अपलोड किया था। उस वीडियो में दिखा रहा था कि मैं, पापा और मेरा छोटा भाई खेत को बोने के लिए आए थे हम लोग। तो अभी क्या है ना कि इसको खेत को 20 से 25 दिन हो गए हैं, तो अभी पानी चलाने का टाइम आ गया है, इसको सिंचाई करने का टाइम आ गया है। तो अभी सिंचाई के लिए तो पानी भर ही रहा है और मैं अभी पानी भराने के लिए खेत में जो हूँ कि दोपहर से आया हूँ। मैं आपको बता दूँ कि जब अपना चैनल स्टार्ट किया था तो आप सबको बताया था कि मैं अपने लाइफ स्टाइल के बारे में लाइफ स्टाइल ब्लॉगिंग करूँगा, तो यही सब सारा दिन यही करूँगा। आज तो लगता है कि पानी ही भराता रहूँगा और पानी भराने के साथ साथ यार मज़े भी करते रहेंगे। गाइस, और हमारा वीडियो आप लोगों को पसंद आता है तो ऐसे ही सपोर्ट करते रहना। तो अभी क्या है कि अभी पानी भर रहा है, थोड़ी देर बाद अभी आपको बताते गाइस। मैं खेत में घुस चुका हूँ जिसमें मैं पानी चला रहा हूँ। आपको बताता हूँ कि मैं पानी क्यों घुसा हूँ खेत के अंदर, क्या करने के लिए। आपको दिख रहा होगा कि वहाँ से जो पानी आ रहा है तो जैसे जैसे कि खेत गड्ढा है वहाँ वहाँ पानी तो फैल जा रहा है और जहाँ ऊंचाई है वहाँ पानी नहीं पहुँचता है। जो आपको ये सीधा देख रहा होगा मेढ़ा ना, मिट्टी का मेढ़ा दिख रहा होगा, तो जो आपको ये मिट्टी का मेढ़ा दिख रहा होगा जिसमें मेरा पैर है, तो इसको क्या करते हैं कि जब पानी आ जाता है मेढ़े के पास तो हम लोग ऐसे ऐसे कर देते हैं, इसको चढ़ा देते हैं। ऐसे जब पिघल जाता है तो इसको ऐसे चढ़ा देते हैं कि थोड़ा सा ऊपर तक पानी हम लोगों का चढ़ सके। तो ऐसे ऐसे पूरा खेत में करना होता है। जैसे जैसे पानी आता रहता है इसको एक एक कोला खोलते रहते हैं और ऐसे ऐसे मुठियाते रहते हैं। तो अभी आगे वाले पे बताते हैं आपको। तो ये आगे वाला है गाइस, देखिए अभी जस्ट थोड़ा सा पानी और लगेगा तो इसको भी वही करेंगे जैसे ये कर रहे हैं ना, इसको ऐसे ऐसे इस मिट्टी को, मिट्टी पहले से इसमें गल रही है ना, इस मिट्टी को हम ऐसे ही चढ़ा देंगे। तो पानी बढ़ाते समय यहाँ रह के ही पानी बढ़ाना पड़ता है और धान की खेती में कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ती है, ऐसे भी उचालू करके छोड़ देने पे वो रेंग ही जाता है।
तो इस ये सारा काम यही है कि जब तक पानी नहीं भर जाता खेत ही में रह के हम लोग इसको चढ़ाते रहते हैं। और ये जो आपको ऊख दिख रही है ना, वहाँ तक बनाना है और वहाँ मेड़ा है और वहाँ मेड़ा है। तो ये करीब तो ये दो मंडा के आसपास ये खेत पूरा पड़ेगा, ठीक है गाइस। तो पहला कोला रिंगाते हैं, उसके बाद दूसरे कोले का नंबर आएगा। तो फिर देखते हैं लाइट रहती भी है कि नहीं रहती है, क्योंकि तीन बजे लाइट कट जाती है और अभी दोपहर के दो बज रहा है। तो चलिए देखते हैं क्या होता है। ई वाले कोले में पानी रेंग चुका है और अब ई वाले कोले में पानी खोलते हैं। तो चलिए दिखाते हैं कैसे खोलते हैं। तो आपको ये मेड़ दिख रहा है, तो वहाँ से और यहाँ तक है, तो इसके कहीं अगल बगल खोलेंगे। तो यहाँ गाइस ऊंचाई है तो यहाँ पानी जल्दी नहीं पहुँचेगा, तो इसके कारण से यहाँ देखिए थोड़ा सा मिट्टी हटा हुआ है, तो यहाँ पे खोलते हैं अपने हाथों से। यहाँ कोई फड़वा कुदार की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि यहाँ की मिट्टी बहुत नॉर्मल होती है, बलुई मिट्टी है यहाँ की, ठीक है गाइस। तो अभी यहाँ की यहाँ खुल गवा, तो यहाँ का भी खुल गया। अभी देखिए पानी का धारा बहने लगा, यहाँ से नदी खुल गई गाइस। अभी कोला रेंगता है, उसके बाद अगला कोला बचा है बस, उसके बाद चलते हैं अगले वाले खेत। यार जैसे तैसे कि वो मेढ़वा को खोल दिए कि यार लाइटिए कट गई गाइस। तो देखते हैं कब तक लाइट आती है। अभी तो दो बज रहा है, दो बज के दस मिनट हो रहा है। तो अभी देखते हैं, लाइट का वेट करते हैं कि तीन बजे तक की लाइट आती है कि नहीं आती है। तब तक खेत में बैठते हैं गाइस। पहले में होने के बाद जैसे दूसरे में खोले की लाइट ये कट गई, और लाइट का वेट करते हैं, देखते हैं कि लाइट आती है कि नहीं आती है। तब तक बैठ के थोड़ा गन्ना वन्ना चुभते हैं।
A few moments later.
तो अभी फाइनली शाम के पाँच बज रहा है और लाइट आ गई है। तो अभी क्या है कि अभी चल रहे हैं पानी धराने के लिए। क्या है कि जो ये पंप है ना, तो पंप में एयर ले लिया है और इसके कारण जब लाइट कटती है तो पानी को धराना पड़ता है। इसमें पहले पंप सेट में ना पानी डालना पड़ता है और उसके बाद दो चार बार चालू करने के बाद से ना पानी पकड़ लेता है। तो चलते हैं पहले पानी पकड़ा के उसके बाद चलते हैं पानी भराने के लिए। सो गाइस, तो अभी क्या है कि आ चुके हैं खेत में, और खेत में आने के बाद पता चला है कि इसका पानी खेत का सूख गया है। तो आपको बताए थे कि यार हमारे यहाँ जो खेत होता है सब बलुई मिट्टी है, हमारे एरिया में सब बलुई मिट्टी होता है। तो अगर पानी अगर चला भी दिए, अगर भर भी दिए मेड़ बराबर, तो एक घंटे से ज़्यादा हमारे यहाँ पानी नहीं टिकता है। तो ये पानी सूख गया था, अभी पाँच मिनट पहले चालू किया हूँ। तो जो आपको ये पानी दिख रहा होगा, तो ये पाँच मिनट के अंदर जो पानी रेंगा हुआ है, ये पाँच मिनट के अंदर रेंग गया है। लेकिन वहाँ अभी देखिए, वहाँ तक अभी पानी नहीं पहुँचा है। तो वहाँ तक पानी अभी पहुँचने में दस मिनट लगेंगे, और जैसे ही भरेगा खेत तो सामने वाला भरेगा, और लाइट कट जाती है तो फिर से वही मामला हो जाएगा, फिर से वही होगा कि पानी सूख जाएगा। क्या है कि अभी शाम हो चुकी है, तो अभी हम कुछ पहने वहने नहीं हैं, कुछ हम पहने नहीं हैं, दोपहर से जो पहने थे टी शर्ट और वही पहने हुए हैं। तो अभी थोड़ी देर में जाएंगे, हो सकता है कि घर जाके टोपी वोपी जैकेट वैकेट पहन के आते हैं, नहीं तो भाई ठंड लग जाएगी तो वो महंग पड़ जाएगा पानी भराना।
तो अभी थोड़ी देर तक देखते हैं, अभी कुछ देर तक रहते हैं, पानी भराते हैं, उसके बाद जाएंगे घर, कपड़ा वपड़ा पहन के आते हैं, तो फिर पानी को भराएंगे। अभी रात तक भराएंगे, दस बजे तक देखते हैं कितना बजे तक भरता है। तो गाइस क्या है कि मैं अभी खेत रेंगा चुका हूँ और मैं एक घंटा पहले आ गया था कपड़ा वपड़ा पहन के, तो अभी खेत रेंग चुका है और अभी चलते हैं अपने ट्यूबवेल पे, ट्यूबवेल को जाके बंद करते हैं। और गाइस वीडियो पसंद आया तो लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा। गाइस आप लोगों के लिए ऐसे ही मेहनत करते रहेंगे और आप लोग यार ऐसे ही थोड़ा बहुत प्यार सपोर्ट यार बनाए रखो अपने भाई को आगे बढ़ने के लिए। तो अभी चलते हैं फ़िलहाल के लिए ट्यूबवेल बंद करने और ब्लॉग को यहीं एंड करते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तो गाइस अभी मैं ट्यूबवेल बंद करने के लिए आ चुका हूँ और आपको मैं बता दूँ कि हम लोग ट्यूबवेल कैसे बंद करते हैं हैंडल से। तो ये रहा हैंडल, इस हैंडल को जैसे ही नीचे गिरा देंगे ना गाइस, ये मोटर बंद हो जाएगा। जैसे कि देखिए चल रहा है ना, अब इसको हम गिराते हैं, ये देखिए बंद हो गया। भाई इसका हैंडल भी टूट गया भाई साहब, इतनी लापरवाही हमारे यहाँ होती है।